हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आपका जो नेक्स्ट पेपर होने वाला है वो संस्कृत का है और लास्ट है और फाइनल पेपर है आपका। तो आज हम संस्कृत के विषय में ही एनालाइज करने वाले हैं। क्या-क्या करने वाले हैं, एक तो पत्र लेखन यानी कि एप्लीकेशन और निबंध, ये बताऊंगा मैं, और वही आपको याद करना है और वही यहाँ पर आने वाला है हंड्रेड परसेंट। ठीक है, मैंने पिछले वीडियो में इंग्लिश के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे चर्चा की थी, तो वही टॉपिक्स आए थे। ठीक है, सेव वाटर, बुक बैंक, ठीक है, निबंध, सारे वही के वही आए थे। जिन बच्चों ने याद किए उनके लिए बहुत ही फायदा हो गया था। ठीक है, तो आज हम एप्लीकेशन पर यहाँ पर चर्चा करेंगे और निबंध पर चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखो, एप्लीकेशन में सबसे पहले आपको अवकाश की याद कर लेनी है। ठीक है, अवकाश प्रार्थना पत्र, ठीक है, ये वाली आपको याद कर लेनी है। एक तो ये याद कर लेनी है, ठीक है, बहुत ईजी है। सेवानय मानवीय प्राचार्य महोदय, शासकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय, आपका जो भी स्कूल है आप लिख सकते हो। ठीक है, आपका स्कूल का नाम ही लिखना है, कुछ नहीं करना है, बस पीछे बिंदी लगा देनी है। हिंदी में लिख के थोड़ा बहुत बिंदी का ध्यान रखना है आपको संस्कृत में। ठीक है, आइए इसका अगला देखते हैं। ठीक है, ये वाला, ठीक है, यहाँ से फिर, यहाँ से फिर विषय लिख लेना आपको। ठीक है, विषय इसमें इधर दे रखा है तो आपको यहाँ से विषय लिखना है। ठीक है, यहाँ से लिख देना है। ठीक है, जिस प्रकार से आप हिंदी में लिखते हो ना वैसे आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, ठीक है, देखो, महोदय सविनय निवेदन अस्ति, अहम अज्ञ सह ज्वर पीड़ितः अस्मि, अतः विद्यालय आगतुम असमर्थो अस्मि, कृपया मम पंच दिवस अवकाश स्वीकृतन्तु। ठीक है, यहाँ पर पाँच दिन की छुट्टी मांग रहा है वो, ठीक है, बीमार हो चुका है तो इसलिए। ठीक है, बहुत ही ईजी है, एक ये याद कर लेना आप और एक और आपकी छात्रवृत्ति वा-, वाली कर लेना है। ठीक, कितनी हो गई? दो छात्रवृत्ति भी आप देख लो। ठीक है, छात्रवृत्ति वाली देख लो जल्दी से। ठीक है, और एक और बता रहा हूँ, ये तीनों एप्लीकेशन आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, इधर आइए पीछे, ये वाली स्थानांतरण वाली, ठीक है, ये वाली, ये भी आपको याद होनी चाहिए। ये तीनों एप्लीकेशन याद कर लेना तो गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि एप्लीकेशन आपकी यहाँ पर नहीं छूटने वाली है। आ गया समझ में? तो आप ये तीनों एप्लीकेशन अच्छे से याद कर लेना। मैं अभी परीक्षा अध्ययन से बता रहा हूँ, जिन बच्चों के पास परीक्षा अध्ययन है पीछे जाओ और निशान लगा लो, ये तीनों एप्लीकेशन आपको याद करनी है। ठीक है, फिर से बोल रहा हूँ, एक छुट्टी की, ठीक है, एक छात्रवृत्ति की और एक स्थानांतरण जिसे इंग्लिश में एसएलसी बोलते हैं। ठीक है, आइए अब निबंध पर चर्चा करते हैं। ठीक है, निबंध ही मैं तीन निबंध बताऊंगा ओनली, कितने? तीन, वो तीनों ही याद करने हैं आपको। ठीक है, आइए इधर आते हैं निबंध पे। ठीक है, ये निबंध सबसे पहले तो आपको संस्कृत भाषा महत्तम ये याद कर लेना है निबंध। ठीक है, यहाँ पर फिर मैं दूसरा बताने वाला हूँ, तो दूसरा यहाँ पर आएगा आपका महाकवि कालिदास जी का, ये भी याद करना है आपको। कितने हो गए? दो, ठीक है। और इंपॉर्टेंट इधर देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट दे रखा है, मम दिनचर्या। आपकी दिनचर्या में क्या-क्या होता है वही आपको निबंध में बताना है। ये तीनों निबंध तो आपको कम से कम कंप्लीट याद होने ही चाहिए, ठीक है। बाकी के वीडियो में मिलते हैं कुछ नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ। अभी के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों, अभी ये याद करो आप, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.